हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग toxicology में carbolic acid poisoning के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम लोग इसकी पॉइजनिंग के बारे में देखेंगे, इसके सिम्टम्स के बारे में देखेंगे, फिर इसके बाद इसके फेटल डोज और फेटल पीरियड के बारे में देखेंगे, ट्रीटमेंट के बारे में देखेंगे, पोस्टमार्टम अपीयरेंस और फिर मेडिको लीगल एस्पेक्ट के बारे में देखेंगे। तो वीडियो को पूरा देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चलिए स्टार्ट करते हैं फिर। Carbolic acid poisoning. तो carbolic acid poisoning में तो carbolic acid is also known as phenol hydroxy benzene. इसको फिनॉल हाइड्रोक्सी बेंजीन भी बोला जाता है। इसका जो केमिकल फॉर्मूला है वो ये है C six H four O H. When it is pure it is in form of colourless needle like crystal. जब ये प्योर होता है तो ये कलरलेस नीडल लाइक स्ट्रक्चर में होता है, ठीक। फिर इसके बाद देखते हैं when it expose to atmosphere it turns to pink. जब ये प्योर होता है तो ये कलरलेस नीडल लाइक क्रिस्टल में होता है, लेकिन जब ये एटमॉस्फेयर में इसको खुले में रख देते हैं तो ये पिंक हो जाता है, ठीक है। और फिर इसमें peculiar odour sweet burning taste आ जाता है, ठीक है। ये किसमें किसमें प्रेजेंट होता है? It is present in Dettol and Lysol like solution, मतलब कि जो सफाई वाले सॉल्यूशन होते हैं, डेटॉल हो गया, लाइजोल हो गया, इन सब में प्रेजेंट होता है, बट बहुत कम मात्रा में होता है, ठीक है। और जो carbolic acid poisoning is known as carbolism, जो carbolic acid poisoning है उसको कार्बोलिज्म भी बोलते हैं। इसके बाद इसके साइन एंड सिम्टम्स के बारे में देखते हैं। साइन एंड सिम्टम्स क्या कहते हैं? साइन एंड सिम्टम्स, लोकल जो साइन और सिम्टम्स आते हैं वो ये हैं कि it is very rapidly absorb from all surface even intact skin. ये बहुत रैपिडली एब्जॉर्ब होता है हर सरफेस से, इवन इंटैक्ट स्किन, ये स्किन से भी बहुत ही रैपिडली एब्जॉर्ब होता है, ठीक है। It cause necrosis and sloughing of the tissue because it has remarkable penetrating property. मतलब कि इसकी जो पेनेट्रेटिंग प्रॉपर्टी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा घातक होती है। इस वजह से ये नेक्रोसिस और स्लफिंग ऑफ ऑफ टिश्यू करता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में क्या होता है? गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में it cause burning pain, anaesthesia, मतलब कि बेहोशी भी कर सकता है और बर्निंग पेन, जलन वाला पेन कर सकता है। It cause difficulty in swallowing, अगर ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक में, जीआईटी ट्रैक में आ गया है, ठीक है, तो इससे जो पर्सन है उसको सॉलोइंग में दिक्कत होगी। Lips and mouth mildly corroded, ये इंपॉर्टेंट है, लिप्स और माउथ जो होते हैं वो हल्का कोरोडेड हो जाते हैं। फिर इसके बाद देखते हैं इसके जो जलने के निशान होते हैं, ठीक है, वो कैसे होते हैं। Burns are white which later turn brown due to sloughing of tissue. जो जलने के निशान होते हैं जहाँ पे पड़ता है तो पहले वाइट चकत्ते होते हैं, लेकिन जब बाद में होता है थोड़ी देर बाद वो ब्राउन हो जाते हैं। क्यों होते हैं? स्लफिंग ऑफ टिश्यू के कारण। रिमोट एक्शन जो होते हैं तो सबसे पहला शॉक होता है। शॉक क्यों होता है? Due to its corrosive and C N S depressing effect it cause giddy with cold clammy skin. Weak pulse होती है इसकी, कॉन्ट्रैक्टेड पीपल होता है इसमें, और Strenuous breathing and carboluria, ठीक, ये सिम्टम्स मिलते हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, it can be mistaken for opium poisoning और ओवरडोज। इसको जो है हम लोग ओपियम पॉइजनिंग के ओवरडोज से या तो उसकी पॉइजनिंग से हम लोग मिस्टेकन कर लेते हैं, उसकी तरह ही समझ लेते हैं। किडनी पे क्या इफेक्ट देता है, तो किडनी पे इट कॉज ओलिगोयूरिया, ठीक है, decrease urine, albumin and metabolic product of carbolic acid metabolism. जो मेटाबॉलिक प्रोडक्ट होते हैं कौन कौन से, hydroquinone and pyrocorticoid present in urine, urine में मिलते हैं, ठीक है। Dark smoky green urine to which coma and death follow. इसमें जो होता है डार्क स्मोकी ग्रीन यूरिन आता है, जो पहले कोमा करता है फिर बाद में अगर उसका ट्रीटमेंट नहीं होता है तो उसमें फिर डेथ हो जाती है। इसका जो फेटल डोज होता है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो तीन से दस ग्राम होता है, मतलब कि ट्वेंटी ड्रॉप अप्रॉक्स होती है, वो भी प्योर, ठीक। जो फेटल पीरियड होता है वो तीन से चार घंटे का होता है, मिनिमम तीन मिनट का रिकॉर्डेड है और मैक्सिमम साठ घंटे का रिकॉर्डेड है। फिर इसके बाद देखते हैं ट्रीटमेंट। तो ट्रीटमेंट में स्टमक वॉश करते हैं with twenty percent alcohol soap solution, demulcent like milk, egg albumin या बार्ले वाटर, आईवी फ्लूइड में N A S C O three मतलब सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ सलाइन देते हैं। रिस्पिरेटरी डिस्ट्रेस के लिए एट्रोपिन सल्फेट चढ़ाते हैं आईवी फ्लूइड के साथ, और सर्कुलेटरी कोलैप्स में आईवी फ्लूइड के साथ वैसोकंस्ट्रिक्टर देते हैं। पोस्टमार्टम अपीयरेंस कैसी होती है, तो greyish white stain on corroded area, मतलब कि जो जहाँ जहाँ पे पॉइजनिंग हुई है, जहाँ पड़ा है कोरोडेड एरिया है, वहाँ पे ग्रेस वाइट वाइट स्टेन मिलेंगे। Characteristic odour from mouth and nostril E T C, मतलब कि एक पिक्यूलियर स्मेल आती है माउथ और नॉस्ट्रिल से। सेरिब्रल एडिमा मिलेगा, पल्मोनरी एडिमा मिलेगा, कंजेशन ऑफ विसरा मिलेगा, ग्रीनिश या ब्राउनिश यूरिन मिलेगा, लेदरी स्टोमक मिलेगा, लीवर स्प्लीन वाइट पैच, ठीक है, लीवर और स्प्लीन में वाइट पैच मिलेंगे, ग्लॉटिस जो है वो सोलन मिलेगा। इसके जो मेडिकल लीगल एस्पेक्ट हैं, सबसे पहले एक्सीडेंटल हो गया, ऑक्यूपेशनल हैजार्ड हो गया जो फैक्ट्रियों में होता है, सुसाइडल हो गया, कोई व्यक्ति सुसाइडल पर्पज से इसको कंज्यूम कर ले। तो ये थी वीडियो, अगर आप लोग को समझ में आई हो तो please like and subscribe the channel, और कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। And thank you so much for watching.